Hello friends, this is Nilopher Neha Khan and welcome to our YouTube channel SHIKSHAALAYA. तो आज हम बात करेंगे पीजीटी मैथ्स के बारे में। <coughs> पीजीटी मैथ्स के बारे में एक एनालिसिस करेंगे कट ऑफ का। लास्ट ईयर क्या कट ऑफ रही, इस साल क्या एक्सपेक्टेड कट ऑफ हो सकती है और आपका safe score कौन सा होगा जिसमें आपका हंड्रेड परसेंट आपका जॉब सिलेक्शन हो ही हो। ठीक है, तो इन सब चीज़ों के बारे में आज की वीडियो में हम बात करेंगे। और ये ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ उन बच्चों के लिए है जो काफ़ी कमेंट्स में काफ़ी चीज़ें पूछते हैं, काफ़ी कंफ्यूज रहते हैं अपनी तैयारी को, जो तो सिर्फ और सिर्फ मैं उन बच्चों को थोड़ी सी क्लैरिफिकेशन देना चाहती हूँ ताकि वो अपनी तैयारी को और बेहतर ढंग से कर सकें। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जो आपका कट ऑफ होती है, कट ऑफ आपकी चार पॉइंट पर डिपेंड करती है। पहला number of vacancy, number of candidate, performance, जो कैंडिडेट की परफॉर्मेंस, प्लस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, और लास्ट हमारा आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया या फिर रहने भी दें तो लास्ट जो होता है आपका एग्जाम का एग्जाम टफ है या इजी है। ठीक है, तो चारों के बारे में एक एक करके बात कर लेते हैं। देखिए, अगर नंबर ऑफ वैकेंसी, अगर वैकेंसी कम है और कैंडिडेट ज़्यादा है तो ऑब्वियसली बात है कट ऑफ हाई जाने की बहुत पॉसिबिलिटी होती है। सेकंड थिंग कि आपका जैसे मानिए कि आपकी वैकेंसी है दो सौ और दो लाख बच्चों ने फॉर्म भरा है, या फिर ये मान लीजिए कि एक लाख बच्चों ने फॉर्म भरा है, तो एक लाख बच्चे और दो सौ वैकेंसीज में काफ़ी डिफरेंसेस आ जाते हैं ना, तो काफ़ी मोस्ट प्रॉब्ली इस सिनेरियो में आपकी कट ऑफ हाई जाने की बहुत पॉसिबिलिटी हो जाती है। और अब हम आपके बारे में अगर बात करें तो जैसे कि आप जानते ही हो, इस बार के जो पीजीटी एग्जाम हैं उनमें आपको विदाउट बीएड वाले भी एलिजिबल हैं। तो विदाउट बीएड वाले जब एलिजिबल हैं तो यहाँ पर वो बच्चे भी फॉर्म फिलअप कर चुके हैं जो कि किसी ना किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे थे, चाहे वो एसएससी हो या फिर केवी हो या फिर बैंक भी हो या कोई भी ऐसा एग्जाम जो टीचिंग से रिलेटेड ना हो और सिर्फ और सिर्फ उनकी क्वालिफिकेशन इस टाइम पूरी हो आपकी पीजीटी लेवल के लिए। तो यहाँ पर ये भी थोड़ा सा सिनेरियो चेंज कर देता है आपके कट ऑफ के लेवल को। अब बात कर लेते हैं आपके एग्जाम के बारे में। तो आपका एग्जाम अगर इजी होगा तो ऑब्वियस ही बात है कट ऑफ हाई जाएगी, अगर टफ होगा तो कट ऑफ लो जाएगी। ठीक है, तो इन सब चीज़ों में ही, इन सब चीज़ों पे ही डिपेंड करती है आपकी कट ऑफ हाई जाएगी या लो जाएगी। ठीक है, अब बात कर लेते हैं आपके एग्जाम पैटर्न के बारे में। तो जैसे कि आप जानते ही हो, आपका exam two level two parts में होता है। पहला जनरल पार्ट, दूसरा सब्जेक्ट कंसर्न। जनरल पार्ट आपका हंड्रेड मार्क्स, सब्जेक्ट कंसर्न आपका टू हंड्रेड मार्क्स का होता है, प्लस तीन घंटे का टाइम मिलता है, थ्री हंड्रेड क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं, जो कि आपका लेवल अच्छा खासा होता है उसमें। ठीक है, टू हंड्रेड आपके सब्जेक्ट कंसर्न के होते हैं और हंड्रेड क्वेश्चन आपके जनरल पार्ट के होते हैं। प्लस यहाँ नेगेटिव मार्किंग भी देखी देखने को मिलती है। तो काफ़ी कोशिश नेगेटिव मार्किंग से बचने का मैं जो तरीका अपनाती हूँ वो यही है कि कॉन्सेप्ट क्लियरिटी पे काम करें। अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे तो कोई भी क्या ग्रेजुएशन लेवल का हो या फिर कोई ट्वेल्थ लेवल का क्वेश्चन हो, आपसे कोई क्वेश्चन नहीं छूटना अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हैं तो। ठीक है, अगर कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो आप फिफ्थ टेंथ क्लास का भी पेपर देंगे तो उसमें भी आपको डिफिकल्टीज होंगी। तो इसीलिए ज़रूरी है कि आप अपने कॉन्सेप्ट क्लैरिटी पे काम करें। तो अब बात कर लेते हैं हमारे लास्ट ईयर कट ऑफ के बारे में मैथमेटिक्स की, ठीक है। तो देखिए पीजीटी फीमेल की जो कट ऑफ रही है, देखिए यहाँ पर जो कल मैंने वीडियो बनाई थी वो इंग्लिश की थी, उसमें काफ़ी डिफरेंसेस देखे देखने को मिल रहे थे पीजीटी लेवल में मेल और फीमेल में, ठीक है, काफ़ी डिफरेंसेस है। लेकिन अगर मैं आज की बात करूं, जो हमारे मैथमेटिक्स की अगर हम बात करें तो मैथमेटिक्स में आपका जो कट ऑफ का सिनेरियो वो ऑलमोस्ट सेम है, बस थोड़ी सी चीज़ें आपको दो तीन नंबर आगे पीछे देखने को मिल रहे हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं फीमेल कैंडिडेट की जो कट ऑफ गई थी उसके बारे में। तो देखिए आपकी जनरल कैटेगरी के वालों के लिए गई थी one one hundred twenty four point four nine, ठीक है, ये आपकी गई थी जनरल वालों के लिए। ओबीसी वालों के लिए यहाँ पर जो कट ऑफ गई थी वो गई थी one hundred seven point three two, ठीक है। और यहीं एससी वालों के लिए जो कट ऑफ आपकी गई है फीमेल कैंडिडेट के लिए वो आपकी गई है ninety point sixty six sixty six, ठीक है। और यहाँ पर एसटी और एससी के लिए नील है, मतलब वैकेंसीज नहीं थी, ठीक है। अब बात कर लेते हैं आपके मेल कैंडिडेट के बारे में। तो मेल कैंडिडेट की जो कट ऑफ गई थी हमारी वो गई थी one one hundred twenty six point one, ठीक है, ये आपकी मेल कैंडिडेट की गई थी जनरल कैटेगरी वालों के लिए, यानी कि अनरिजर्व कैटेगरी जो हमारी होती है उसके लिए। और यहीं पर जो ओबीसी कैंडिडेट थे उनके लिए जो गई थी वो गई थी one hundred six point fifty seven five seven, ठीक है। तो ये हमारी गई थी ओबीसी कैटेगरी के लिए। और एससी के लिए कोई कट ऑफ नहीं है, ठीक है, एससी के लिए यहाँ पर वैकेंसीज नहीं थी, सीट्स नहीं थी, तो इसलिए यहाँ नील है। और यहाँ एसटी वालों के लिए जो कट ऑफ गई है वो आपकी गई थी नाइन्टी, एग्जैक्ट नाइन्टी गई थी मेल कैंडिडेट के लिए। तो ओवरऑल अगर हम इसमें ये चीज़ देखें, हमारे कट ऑफ का सिनेरियो को देखें, तो आपका जो इस टाइम का, अगर हम इस टाइम की बात करें तो एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या हो सकती है, तो हम दस नंबर एक्स्ट्रा ही लेके चलेंगे। और प्लस आपका एग्जाम लेवल क्या है, ये सब चीज़ें अगर उन चीज़ों के बारे में हम तब डिस्कस करेंगे जब आपका एग्जाम हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर हम अभी के बारे में बात करें कि हमें अभी अपनी तैयारी करते टाइम एक safe score बनाना है, तो safe score और सेफ कट ऑफ के बारे में बात करें तो टेन एक्स्ट्रा लेके चलिए। जैसे कि आपकी दोनों में ही मेल की आपकी जो वो कट ऑफ गई थी वो 26 गई थी, 126, और यही फीमेल की 124.1, ठीक है। तो यहीं पर अगर हम दोनों दोनों को कंपैरिजन करें तो ज़्यादा डिफरेंसेस नहीं है, तो इसीलिए हम 10 10 का रेशियो लेके चल रहे हैं, मतलब टेन टेन मार्क्स एक्स्ट्रा लेके चल रहे हैं कट ऑफ के लिए, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं रखेंगे अभी। और प्लस हम अगर बात करें जैसे कि आपकी ये ट्वेंटी वन ट्वेंटी फोर मेल की फीमेल की गई है और वन ट्वेंटी सिक्स फीमेल की ओ, मेल की गई है, तो यहाँ पर जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ आपकी हो सकती है वन थर्टी फाइव हम मान के चलेंगे, ठीक है, ये जनरल कैटेगरी वालों के लिए। और यहीं पर ओबीसी वालों के लिए अगर हम मान के चलें तो वन वन हंड्रेड फिफ्टीन इसके cut off हम मान के चलेंगे, क्योंकि यहाँ ओबीसी वालों के लिए जो फीमेल कैंडिडेट की थी 107 गई है पॉइंट थ्री टू, ठीक है, और यही मेल कैंडिडेट के लिए 106.57, ठीक है। तो यहाँ पर हम जो कट ऑफ का रेशियो लेके चलेंगे, मतलब एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ लेके चलेंगे तो 115 से प्लस ही मान के चलेंगे, ठीक है। एक safe score आप अपना ये समझ सकते हैं। यहीं पर एससी वालों के लिए, तो एससी वालों के लिए 100 प्लस ही मान के चलेंगे क्योंकि 90 कट ऑफ गई है फीमेल की। और यहाँ एसटी वालों के लिए अगर बात करें तो एसटी वालों के लिए भी हम 100 प्लस ही मान के चलेंगे क्योंकि एसटी मेल कैंडिडेट की 90 गई है, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ों को एक कैलकुलेशन करें तो यहाँ पर आपकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या हो, जा, हो जाती है, यहाँ पर जनरल कैटेगरी वालों के लिए आपकी हो जाती है 135 प्लस, यहीं पर जो आपकी ओबीसी कैटेगरी के लिए हो जाती है वन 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 फिफ्टीन हो जाती है, यहीं पर आपके एससी वालों के लिए हो जाती है वन वो हंड्रेड हंड्रेड प्लस मान के चलिए, यहीं पर एसटी वालों के लिए भी हंड्रेड प्लस प्लस पीएच कैटेगरी के लिए भी हंड्रेड प्लस ही मान के चलिएगा। अब बात कर लेते हैं safe score के बारे में। तो देखिए safe score मेरे हिसाब से अगर आप 35 के 35 से 40 या 45 के अराउंड ले आते हो जनरल कैटेगरी में तो आपका मेरे हिसाब से हो सकता है पॉसिबिलिटी ज़्यादा हो, ठीक है। और कुछ कह नहीं सकते क्योंकि एग्जाम आपका कैसा आता है, जैसे कि मैंने आपको बताया ही है, तीन चार चीज़ों पे आपकी कट ऑफ डिपेंड करती है, तो उन चीज़ों को भी हम ध्यान में रखेंगे जब आपका एग्जाम हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम मान के चलें तो आपका वन वन फोर्टी फाइव आपका safe score है जनरल वालों के लिए, यहीं ओबीसी वालों के लिए one one twenty five safe score है। यहीं पर अगर हम बात करें एससी वालों के लिए तो यहाँ पर वन हंड्रेड फिफ्टीन इनके लिए safe score रह सकता है अभी के सिनेरियो को देखते हुए। और प्लस सेम सिनेरियो एसटी वालों के लिए भी 115 मार्क्स आपके, आ, अगर आप इतना इतनी प्रिपरेशन करते हैं कि आपका इतना मार्क्स अभी टेस्टों में आ जाए तो बहुत अच्छी प्रिपरेशन होगी आपकी। प्लस और पीएच कैटेगरी के लिए भी हम 115 ही रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ ही हमारी वीडियो खत्म होती है। अगर अभी भी कोई चीज़ को डाउट, कोई भी चीज़ को लेकर डाउट होता है आपको तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। एज सून एज पॉसिबल मैं कोशिश करती हूँ कि आपके सारे डाउट्स क्लियर करने की, बट स्टिल कई चीज़ें आपके हाथ में नहीं होती तो ठीक है, होता रहेगा, काम होता रहेगा, आपके डाउट्स क्लियर करती रहूंगी। और प्लीज़ चैनल पर नए हैं तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें वीडियो को, और चैनल को सब्सक्राइब भी करें और वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। Thank you for watching my.